दुंगरपु के किसानों का पारमवरिक खेती से मोह बंग हो गया है अब यहां के किसान मुनाफिय देने वाली फसलों पर अपना धान केंवेट कर रहे हैं दुंगरपु के दुवाडिया गाउ के रेने वाले तिन भाई योने पारमवरे खेती छोड़ कर गेंदे के फूलू के खेती कर रहे हैं और अच्छा कासा मुनाफ़ा भी कमा रहे हैं डूंगरपु की ग्राम 25 सुरूपुर के रहने वाले तिन भायों ने फूलू की कहती सवल्ता के नई कहानी लिख रहे हैं दोवाड़य गाव के तीन भाई कुदर पटील कच्रू पटील और तिसपाल पटील 25 साल पहले पारमवेतिक खेती कर रहे थे वे केहुँ दान पक का जैसी फसलों की खेती करते थे लेकिन देरे-देरे फसल का उत्पातन काफी कम होता गया इसके साथ ही मैनत जादा मुनाफ़ा कम होने लगा इन सब परिशानियों के कारण खेती के प्रती उनकी निराशा बढ़ती चले गई हाला कि खेती से मोह बंग नहीं हुआ तिनों भाईयों ने कुछ अलग करने के ठानी और कोई नई फसल उगाने का मन बनाया इसी बिजुने फुलों की खेती करने का विचार है जिसे कमभीतर से लिया परिवार के सदेसों ने भी इस काम में उनका समर्थन दिया उन्होंने फिर फूलो की खेती करना शुरू कि आज फूलो की खेती से वे अच्छी आमदनी प्राप्त करते हैं पारम पर एक फसलो की खेती की तुला में मुनाफ़ा भी कई गुना अधिक हुरा है मुसमों के अनुसार फूलो की खेती करते हैं तिन भाई मिलकर बाच विगा जमीन पर पूलो की खेती करते हैं 1 खेत में 2 दिन में 200 खिलो फूल लेकलते हैं 20-30 रुप्य कीमत परस्तानी वेपारी किसान के काव आकर फूल खरी ले जाते हैं इससे पहले तीन भाईयों के पिता केवल पटील गेहुं की खेती करते थे हलाकि उससे लागत के अनुरुक मुनाफ़ा नहीं हो पाता था इसी वज़े से तीन भाईयों ने फूलो की खेती शुरू की खेत में उनके परिवार के बारा सा दोस्तों ने भी उनका हाथ बटाया भाईयों की मैनक का अवरंग दिख रहा है एक समय गाओ के दूसरे किसान के हिंदे की फूल की खेती कुली कर उनका मसाख भी उड़ा करते थे अब वही लोग उनकी रहाव पर चलने को तयार है अब आसा में ही अड़ा में उनका में तीने अलग अलग वेरेटी न फूलों ने खिती करां हां